दोस्तों अभी स्टार्टिंग में जो आपने देखा यह एक वीडियो एडिटिंग है जिसमें की एक फोटो को यूज करके इस तरह का कुल थ्रो करके वीडियो बनाया गया है तो इस तरह के वीडियो आप भी बनाना चाहते हैं अपने फोटो का या फिर अपने किसी तेजी से trending में है और Instagram पर अगर डालते हैं तो आपका वायरल हो सकता है तो इस तरह के वीडियो कैसे बनाया जाता है बताते हैं हम आपको वीडियो में वीडियो पर पहली बार आए वीडियो को लाइक कर दीजी चैनल को सब्सक्राइब चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले एक application को आपको इंस्टाल करना होगा प्लेइश्टोर से तो वो कौन application है उसका भी नाम बताएंगे तो चलिए सबसे पहले हम उस application को open कर लेते हैं आ चुके हैं इस application के अंदर में देख सकते हैं बहुत सारे template आपको filter में दिल जाएंगे आप ये सब भी यूज कर सकते हैं फोटो के लिए चलिए एक हेमा जी का फोटो हम यहाँ पर ले आते हैं तो यह हमने हेमा जी का फोटो ले लिया है देख सकते हैं okay कर देते हैं और देखते हैं किस तरह से हमारा video बंद कर ready हो चुका है अब यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रहा होगा इस video में watermark तो watermark को remove करने के लिए cut पे click करेंगे तो यहाँ पर watch and add का option आएगा आपको क्या करने है watch and add पे click कर देना है जिससे कि आपका यहाँ पर एक add आएगा उस add को देख लेंगे तो आपकी वीडियो पर से watermark remove हो जाएगा तो चलिए हमने click कर दिया है watch and add फे और कुछ second के बाद जो है हमारे पास जो है 25-30 second का एक छोटा सा add आ जाएगा तो उस add को हम देख के उसको cut कर लेते हैं तो देख सकते हैं add हमारे समने आ चुक है और यह खतम भी हो चुक है चलिए cut पे click करते हैं देख सकते हैं हमारे वीडियो पर से watermark remove हो चुका है अब नीचे make option है make पर हम जैसे click करेंगे तो यह यहाँ पर हमारे gallery में save हो जाएगा लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा फिर से add आ जाएगा इस add को 5 seconds का add आएगा इस add को भी आपको cut कर देना है तो एक दोबार आपको cut करना है बस देख सकते हैं अब यह हमारे gallery में save हो चुका है यह देख सकते हैं successfully save to album तो इस तरह से आप बना सकते हैं तो अब इस application का number चलिए पर में आपको ले चलते हैं play store में जाने के बाद हम यहाँ पर search में जाते हैं search में जाने के बाद हम search करते हैं noise आप देख सकते हैं आपके सामने में noise application है इसी application को play store से install करना है और इस तरह का वीडियो create करना है दोस्तों मुझे उमीद है आपको आज के वीडियो जो है काफी पसंद आया होगा और आप भी इस trending photo editing यी वीडियो पर आप भी अपना photo डाल कर इस तरह के वीडियो जरूर से जरूर बनाएंगे ताकि आपका भी viral हो सेगए मिलता है next वीडियो में thank you